हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल और मैं आज फिर से आप सभी लोगों के बीच एक नए वीडियो के साथ आया हूं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक नई जॉब वैकेंसी के बारे में। तो आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को कंप्लीट देखना है बिना स्किप किए हुए, और साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो एक बार फिर से मैं आप सब लोगों का तहे दिल से स्वागत करना चाहता हूं हमारे TDP चैनल में। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोग बताता हूं आज की वैकेंसी के बारे में। तो वैकेंसी जो है डीआरडीओ की तरफ से निकाला गया है और इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखा गया है, अगर आपने BE/B-Tech और M-Tech किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, या अगर आपने BE/B-Tech के साथ अगर गेट क्वालिफाई किया है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो जॉब जो है बहुत अच्छी जॉब है, तो आप लोगों को अप्लाई करना भूलना नहीं है। और दोस्तों जो इसमें आपको Salary मिलने वाला है, इसमें आपको 31,000 पर मंथ आपको Salary मिलेगा, प्लस में HRA और DFA ये सब मिलने वाला है। तो इसमें लगभग आपको Salary जो है 40 से 50 के बीच में मिलने वाला है। तो आप लोगों को इसमें जरूर से जरूर इसमें अप्लाई करना है। बस दोस्तों मैं आप लोगों के लिए इतना सारा मेहनत करता हूँ, तो आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, हमारे इस TDP चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन के घंटे को भी दबा लो ताकि आपको नई टेक्निकल और नॉन टेक्निकल से रिलेटेड सभी वीडियो की अपडेट आपको मोबाइल पे जल्द से जल्द मिल सके। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूं नोटिफिकेशन के माध्यम से कि कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगे, इन सभी चीज को हम लोग फुल डिटेल में जानते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग डिस्प्ले पे देख पा रहे होंगे, यहाँ एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जैसा कि डीआरडीओ की तरफ आता है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है कुछ दिया गया है, तो आप लोगों को यहाँ पे देख लेना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो आपका सिलेक्शन होगा वो जूनियर रिसर्च के तौर पे होगा, जो कि आप लोग यहाँ पे प्लेस भी देख सकते हो, बैंगलोर आपका प्लेस होने वाला है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इसका जो स्टार्ट है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वो शुरू हो चुका है 2 मई से, और इसका जो लास्ट डेट रखा गया है वो 22 मई 2022 तक रखा गया है। तो समय जो है बहुत कम समय है, तो आप लोगों को इसमें अप्लाई जरूर से जरूर करना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे मैं नेम ऑफ पोस्ट के बारे में बता दूं तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बता दिया जूनियर रिसर्च फेलो के तौर पर आपका यहाँ पे बहाली होने वाला है। जो लोग भी इन सभी ब्रांच से अगर आपने BE/B-Tech किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि electronics and communication engineering, aeronautical engineering और मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तीन ब्रांच के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। साथ ही साथ मैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो अगर आपने BE/B-Tech फर्स्ट डिवीजन से पास किया है, प्लस में आपका गेट भी पास किया है तो उसका भी इसमें स्कोर आपसे मांगा जा रहा है। जो कैंडिडेट BE/B-Tech और एमई और M-Tech किए हो फर्स्ट डिवीजन के साथ तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में बता दूं तो इलेक्ट्रिकल एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग वालों के लिए यहाँ पे 5 सीट रखा गया है, एरोनॉटिकल वालों के लिए 2 सीट यहाँ पे रखा गया है और मैकेनिकल वालों के लिए यहाँ पे 2 सीट रखा गया है। और इसका जो date of written test and interview जो होगा आपका 14 जून 2022 ट्यूसडे के दिन होगा। तो डीआरडीओ की तरफ से आपको यहाँ पे जो टेस्ट और इंटरव्यू डेट भी इशू कर दिया गया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये बेंगलुरु के अंदर हमें आने वाला है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग नोट में देख सकते हो कि 14 जून को आपका टेस्ट होगा, 15 जून को आपका इंटरव्यू का शॉर्टलिस्ट यहाँ पे तैयार कर दिया जाएगा। तो ये जो चीज़ है आप अपने यहाँ पे देख लेना। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इंटरव्यू का अटेंडिंग प्रोसीड्योर क्या क्या है, तो यहाँ पे आप लोग अच्छे से अपना पढ़ लेना। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इसमें जो आपको Salary मिलने वाला है इकतीस हज़ार आपको पर मंथ इसमें Salary मिलने वाला है, प्लस में आपका एच एच आर ए ये सब चार्ज जो है मिलने वाला है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट जो है दिया गया है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है दो तारीख से शुरू हो चुका है और इसका लास्ट डेट जो है बाईस तारीख को रखा गया है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। फिर मैं एज लिमिट की बात करूँ तो इसमें जो मैक्सिमम एज जो है अट्ठाईस साल होना चाहिए आपका डेट ऑफ इंटरव्यू के, मतलब इंटरव्यू का जब तक डेट है उस दिन तक आपका अट्ठाईस साल होना चाहिए। और इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, एस टी एस सी वालों हो तो पाँच साल और ओबीसी वालों के लिए यहाँ पे तीन साल दिया गया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट दो मई और इसका लास्ट डेट जो है बाईस मई यहाँ पे दे दिया गया है। तो ये सभी चीज़ जो है आपको अच्छे से पढ़ लेना है कि क्या आपको डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इस सभी चीज़ को यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। तो ये सभी चीज़ जो है आपको अच्छे से पढ़ लेना है, जो कि आप लोग देख सकते हो। और दोस्तों मैं आप लोग बता दूं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपका टीए और डीए जो है इसमें नहीं मिलने वाला है, जो कि यहाँ पे मुझे आ, मेरे से गलती हो गई थी, मैंने आपको इंट्रो में बता दिया था कि डीए भी आपको इसमें मिलने वाला है, लेकिन आपको यहाँ पे डीए नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो आपका रूट मैप यहाँ पे दिया गया कैसे आपको जाना है, तो ये सभी जो रूट है आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को जो भी मैंने नोटिफिकेशन के माध्यम से बताया वो क्लियर हो गया होगा। अगर आपको इस जॉब से रिलेटेड कोई भी क्वेरी होती हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपको वहां पे रिप्लाई दे दूंगा। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आप लोग बता दूं तो अगर आपने TDP के सोशल मीडिया को फॉलो नहीं किया है तो उसको जरूर जाके फॉलो करें। डिस्क्रिप्शन में मैंने सभी का लिंक दे दिया है, तो आपको फॉलो एवं ज्वाइन जरूर जाके करना है, क्योंकि मैं सबसे पहले अपडेट जो है अपने सोशल मीडिया पर देते रहता हूं, तो आपको सबसे पहले अपडेट से वंचित नहीं रहना है। और दोस्तों साथ ही साथ हमारे TDP चैनल पे कैट का सीरीज चलाया जाता है, अगर आप उसका भी वीडियो देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन के सेक्शन पे आपको लिंक दिख रहा होगा, आप सिंपली जाके देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले इजाजत चाहते हैं, स्वस्थ रहें, अपने और अपने परिवार का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखें। So thank you so much दोस्तों।